हे हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं angel broking के ऐप में इवन बाय सेल कैसे करना है, Intraday Delivery और margin में क्या डिफरेंस होता है, Delivery पे कैसे वर्क करते हैं, margin पर कैसे कितना interest लगता है और वो कैसे calculate होता है, इस हर एक चीज़ पर हम यहाँ पर मैं दिखाऊंगा और डिस्कस करूंगा। तो मैं एग्जांपल लेता हूँ। देखो सिप्ला पर जब मैं क्लिक करता हूँ तो ऐसी विंडो खुल जाती है बाय और सेल की। जब मैं बाय पर क्लिक करता हूं तो यहाँ पर क्वांटिटी भरना, मैं ऐसा एज्यूम करता हूं कि आपको कुछ नहीं आता, एकदम ब्लाइंडली आप देखिए, आपको सब चीज़ें क्लियर हो जाएगी। यहाँ पर जैसे कि मैंने 10 क्वांटिटी डाली, मुझे अगर 10 क्वांटिटी डाली तो यहाँ पर नीचे देख सकते हो अप्रॉक्स रिक्वायर्ड margin, कितना पैसा लगेगा मुझे 10 क्वांटिटी लेने के लिए ये दिखाता है। तो 8237 रुपीज़ लगेंगे मुझे 10 क्वांटिटी सिप्ला को बाय करने के लिए। तो यहाँ पर लिमिट और मार्केट, लिमिट और मार्केट यहाँ पर दिया हुआ है। लिमिट का क्या मतलब होता है, जब स्टॉक नीचे गिरेगा थोड़ा सा तो मुझे लेने के लिए मतलब फ़ायदा होगा। तो मैं यहाँ पर लिमिट पे क्या डालूंगा, जैसे कि 822, मतलब एक रुपये से नीचे आएगा तभी मैं बाय करूंगा, राइट। तो मैं यहाँ पर लिमिट प्राइस लगा रहा हूँ। तो ये ऑर्डर पेंडिंग रहेगी मेरे ऑर्डर बुक में और जैसे ही प्राइस 822 होगी तब मेरी ऑर्डर एग्जीक्यूट होगी, मतलब ये स्टॉक बाय हो जाएंगे 10 क्वांटिटी। लेकिन अगर मुझे लगता है कि नहीं, मुझे रुकना नहीं है, मुझे अभी बाय करना है, तो मैं यहाँ पर मार्केट प्राइस सेलेक्ट करूँगा। तो यहाँ पर प्राइस में मुझे कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अब हम आते हैं मेन कंसेप्ट की तरफ। यहाँ पर Delivery, Intraday एंड margin, ये तीन ऑप्शन हैं। तो मैं पहले Delivery के बारे में बोलता हूँ। आप देख सकते हो अप्रॉक्स margin आप कैलकुलेटर में करोगे 10 क्वांटिटी मल्टीप्लाई 823.70 पैसे, तो आपको एग्जैक्ट रुपीज़ लगेंगे 8237 रुपीज़। तो Delivery पे आप जब लेते हो पूरा पैसा देकर, आपको कोई रोक टोक नहीं है कि कब बेचना है, आप कभी भी बेच सकते हो, एक दिन में बेच सकते हो, आज भी बेच सकते हो, एक साल के बाद बेच सकते हो, 10 साल के बाद बेच सकते हो, क्योंकि आपने पूरा पैसा दिया है। ठीक है, ये तो हो गया Delivery का क्लियर। अभी हम पहले margin trading पे आएंगे और लास्ट में Intraday के बारे में बताऊंगा। देखो margin trading क्या है, आप जब margin पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर अप्रॉक्स margin है 1647 रुपीज़ चाहिए। अभी margin पर हम लेकर रख सकते हैं, जैसे Delivery पर लेकर रख सकते हैं ना, वैसे ही लेकर रख सकते हैं। लेकिन आपका जो एडिशनल पैसा लगना था, 10 क्वांटिटी तो मैंने चेंज नहीं की, लेकिन पैसे कितने कम लग रहे हैं यहाँ पर, 1647 में ही आ रहे हैं 10 क्वांटिटी। लेकिन जो एडिशनल मनी जो हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं उस पर हमें ब्याज देना पड़ता है, interest देना पड़ता है angel broking को। तो वो हम थोड़ा सा कैलकुलेटर में calculate करके देखेंगे। देखो Delivery पे कितने लग रहे थे, 8237, 8237, ठीक है। तो margin पे कितने लग रहे हैं, 1647।
1647। तो एडिशनल मनी कितने दिए आपके ब्रोकर ने आपको यहाँ पर 6590, 6590 रुपीज़ आपके ब्रोकर ने यहाँ पर डाले हैं आपके ट्रेड में। तो यहाँ पर क्या लिखा है, buy up to 4 times quantity with just 0.049% interest per day. आपको पर डे के हिसाब से जो एडिशनल ब्रोकर ने पैसे लगाए 6590, इस पर ब्रोकर लेगा 0.049% पर डे के हिसाब से। तो इसके मैं अगर परसेंटेज निकाल रहा हूँ, थ्री रुपीज़ ट्वेंटी टू पैसा ब्रोकर हर दिन के लेगा, क्योंकि आपने उसके ब्रोकर के कितने पैसे यूज़ किए यहाँ पर 6590 रुपीज़। सो आपको मार्जिन पर आप जब लेकर रखते हो 10 क्वांटिटी, सोलह सौ रुपये में आपके अप्रॉक्स आ जाएंगे 10 क्वांटिटी, लेकिन हर दिन के ब्रोकर आपसे थ्री रुपीज़ ट्वेंटी टू पैसे कट कर कर लेगा आपके पैसों में से, क्योंकि उसने जैसे कि हम लोन लेते हैं और उससे कुछ बिजनेस चलाते हैं, वैसे ही यहाँ पर स्टॉक बाय करने के लिए आपको लोन दिया जा रहा है एडिशनल कुछ पैसे, और उस पर ब्रोकर इंटरेस्ट ले रहा है। तो हम यहाँ पर छोटा सा और एक कैलकुलेशन करेंगे। अगर 0.049% पर डे के हिसाब से ले रहा है, अगर वर्किंग डेज तो 22 डेज होते हैं मंथ में, लेकिन हम calculate करेंगे 30 डेज अगर, तो one point four seven days, one point four seven percent एक मंथ का इंटरेस्ट ले रहा है ब्रोकर हमसे। अगर हम 12 महीने का calculate करेंगे तो देखो 17.64% पर एनम के हिसाब से इंटरेस्ट ले रहा है ब्रोकर, अगर आप margin trading facility use करते हो और ब्रोकर का पैसा यूज करते हो तो ठीक है। तो नॉर्मली आपको पता है पर्सनल लोन मिलता है 10, 12, 15% तक पर एनम के हिसाब से, और यहाँ पर आपको 17% तक इंटरेस्ट पे करना पड़ रहा है ब्रोकर को। यहाँ पर आपको कुछ भी प्रोसेस नहीं, सिंपली मार्जिन पर क्लिक करके आपको ट्रेड लेना है, वो ऑटोमेटिकली सब कुछ प्रोसेस हो जाता है। ठीक है, आई होप कि आपको मार्जिन ट्रेडिंग की कंसेप्ट समझ में आ गई होगी। आप अगर एक दिन का लेकर रखोगे तो सिर्फ 3.22 पैसे, अब डिपेंड करता है, वैरी करता है आप कितनी बड़ी पोजीशन लेते हैं। अगर मैं यहाँ पर 100 क्वांटिटी लूंगा तो 16,000 लग रहे हैं, एक्चुअल Delivery में जहाँ पर 82,000 लगने थे वहाँ पर 16,000, जो ऊपर का मनी है मतलब मैं 82,000 माइनस 16,000 करूँगा, जैसे कि 82 माइनस 16, ऊपर का जो 66,000 है उस पर मुझे 0.049% इंटरेस्ट लगेगा। ठीक है, डिपेंड करता है आप कितनी बड़ी पोजीशन लेते हो। तो आपको मार्जिन ट्रेडिंग समझ में आ गया होगा आई होप। अभी इंट्राडे पर आते हैं। यहाँ पर नीचे आया है 15 मिनट बिफोर वो क्लोज कर देते हैं हमारी पोजीशन मार्केट क्लोज होने से पहले। इंट्राडे पे जो भी आप शेयर्स लेते हो उस पर आपको जो भी पैसा ब्रोकर यूज करने को देता है, आपको तो पता है Delivery पे मैं यहाँ पर 10 क्वांटिटी कर देता हूँ, Delivery पे 8200 लग रहा था, मार्जिन पे 1600, लेकिन इंट्राडे पे तो सिर्फ 411 रुपीज़ लग रहे हैं। जो एडिशनल पैसे दे रहा है ब्रोकर उसकी कंडीशन ऐसी है कि 3:30 बजे तक वो स्टॉक आपको बेचना ही पड़ेगा उसी दिन, उसी सेम डेज। अगर आप नहीं बेचते तो वो अपने आप बिक जाता है। वहाँ पर इन्होंने नीचे दिया है 15 मिनट बिफोर मार्केट क्लोजर ये पोजीशन स्क्वायर ऑफ कर दी जाएगी। अगर यहाँ पर दिया है 411 रुपीज़ में आप 10 क्वांटिटी ले पाओगे, अगर 411 के 80% मतलब 411 के 80% थ्री हंड्रेड ट्वेंटी एट रुपीज़ अगर लॉस हो जाए, आप समझ रहे हो, दस क्वांटिटी सिप्ला के लिए है आपने, उसको मनी लगा फोर हंड्रेड इलेवन रुपीज़, अगर फोर हंड्रेड इलेवन रुपीज़ में से थ्री ट्वेंटी एट रुपीज़ अगर लॉस हो जाएगा तो वो शेयर्स अपने आप वो बेच देगा ब्रोकर, ठीक है। वो आपको पूछेगा भी नहीं, आपको मैसेज आ जाएगा एम टी एम आपका एटी परसेंट लॉस हो हो गया है और आपकी पोजीशन हम स्क्वायर अप कर देंगे और पैसा ऐड कर लो आपके डीमैट अकाउंट में, अदरवाइज हम आपके शेयर बेच डालेंगे। आप समझ रहे हो, आई होप कि आपको समझ में आ रहा है। आपको अगर कुछ भी और डाउट है तो आप कमेंट में नीचे पूछ सकते हो। तो यहाँ पर अप्रॉक्स रिक्वायर्ड margin 411 intraday पे आपको सेम डे बेचना पड़ता है। और एक चीज़ मैं यहाँ पर डिस्कस करना इंपॉर्टेंट समझूंगा, वो है कि आप Delivery पे शॉर्ट सेलिंग नहीं कर सकते। मगर समझो जैसे कि आपको लग रहा है सिप्ला गिरने वाला है, यहाँ पर ये माइनस सत्रह दिखा रहा है, सत्रह पॉइंट से नीचे गिरने वाला है आपको अगर लगता है, तो आप Intraday पे बिल्कुल शॉर्ट कर सकते हो। मतलब आपके पास कोई स्टॉक नहीं है तो भी आप उसे बेच सकते हो और वो जितना गिरेगा उतना आपको प्रॉफिट मिलता है। लेकिन आप Delivery पे कभी उसे शॉर्ट न करना, क्योंकि सेबी के गाइडलाइन के हिसाब से Delivery पे शॉर्ट करना मना है। अगर सब, सब लोग शॉर्ट करेंगे तो मार्केट जीरो हो जाएगा, इसीलिए ये कंडीशन है कि आपको शॉर्ट सेलिंग अलाउ नहीं होती। मार्जिन पे भी आपको शॉर्ट सेलिंग नहीं करना है। अगर आप शॉर्ट सेलिंग की पोजीशन होल्ड करते हो तो आपको पेनल्टी लगती है और वो स्टॉक्स दो तीन दिन में जो हाईएस्ट प्राइस होती है उस प्राइस पर बेच दिए जाते हैं, मतलब आपको ज़्यादा से ज़्यादा लॉस किया जाता है। तो इसीलिए आपको होल्डिंग पे, मतलब Delivery पे या मार्जिन पे कभी शॉर्ट सेलिंग कर कर मतलब ओवरनाइट नहीं रखना है। आप इंट्रा, जैसे कि आपने Delivery पे लिया या मार्जिन पर लिया और आपने तीन बजे से पहले उसे फिर बाय कर लिया तो कोई इशू नहीं है, समझ रहे हो आप। तो आपको शॉर्ट सेलिंग Delivery पे और मार्जिन पे नहीं करना है, आपको शॉर्ट सेलिंग करना है तो आपको Intraday पे करना है। आई होप कि आपको इस वीडियो से बहुत सारी कंसेप्ट क्लियर हो गई होगी और आपको अगर इस वीडियो से कुछ भी वैल्यू एडिशन हुई है आपके नॉलेज में तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपको एंजल ब्रोकिंग का अकाउंट खोलना है तो नीचे मैं लिंक दे दूंगा और मार्केट्स की अपडेट आपको पानी चाहिए अगर तो आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक भी मिल जाएगी। वहाँ पर मैं किसी भी प्रकार के आपको कॉल नहीं देता Intraday के, आपको मार्केट के बारे में नॉलेज मिलेगा वहाँ पर। आप नीचे दिए गए लिंक से चैनल ज्वाइन कर सकते हो। All the best, happy trading, bye bye.